नमस्कार, welcome to indian constitution classes. ये indian constitution का सेकंड सेशन है, सेकंड क्लास है और इसमें हम history of constitution of India के बारे में डिस्कशन करेंगे। जब हम history of constitution of India की बात करते हैं तो अक्सर आपको ये आप ऐसा कहते हुए सुने होंगे कि भारत जो है प्रजातंत्र की धरती रही है। जी हाँ, जब दुनिया के बाकी देशों के पास अपने पा अपने लिए कोई साधन नहीं थे, उस समय भी भारत के इतिहास में राज्य करना बताया गया है। राजा दुष्यंत और माता शकुंतला के गर्भ से उत्पन्न हुए राजा भरत, राजा भरत ने इस धरती पर, इस ब्रह्मांड में लोकतंत्र का पहला नींव रखा। राजा भरत ने अपने बच्चों को राज्य का उत्तराधिकारी न बना करके किसी सुयोग्य नागरिक को राज्य का उत्तराधिकारी बनाया। और यही तो डेमोक्रेसी की विचित्र बातें हैं, यही तो डेमोक्रेसी की विशेषता है। तो जब history of constitution of India की बात आए तो ये महाभारत युग से प्रारंभ होता है और उसके बाद से वैदिक युग में अगर हम आए तो 324 बीसी बिफोर क्राइस्ट माइनस 324, 324 बीसी से एक सौ पचासी बीसी के बीच में एम्पेरर अशोक मौर्य थे। Ashoka Maurya established constitutional principles. So इनसे पहले भी, अशोक मौर्य से पहले भी चंद्रगुप्त हुआ करते थे। इनके ग्रैंडफादर चंद्रगुप्त थे और चंद्रगुप्त मौर्य जो थे, चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री चाणक्य थे, जिनको विष्णुगुप्त के नाम से भी जाना जाता है, जिनको कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता है। तो चाणक्य की प्रसिद्ध पुस्तक भारत का अर्थशास्त्र, वास्तव में वो इकोनॉमिक्स ऑफ इंडिया नहीं है, वो जो भारत का अर्थशास्त्र है वो एक पॉलिटिकल बुक है, पॉलिटिकल साइंस है, एक कॉन्स्टिट्यूशन है और उसमें वो बता रहे हैं कि राज्य कैसे करनी चाहिए, किस किस बातों पर ध्यान रखनी चाहिए। तो वहीं से डिराइव हुआ है, जो चाणक्य की जो बुक है वहीं से आगे की तरफ ये डेवलप हुआ है। और अशोक के राज्य में आ, कई तरह के कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिंसिपल को देखा जा सकता है, जिनको उन्होंने कहीं ना कहीं पहले उस समय बुक वगैरह नहीं होते तो, तो पिलर पे इन, लिखवाए गए थे, रॉक्स पे लिखवाए गए थे, अलग-अलग जगहों पे लिखवाए गए थे, जिनको आज के डेट में हम एडिक्ट्स ऑफ अशोका के नाम से भी जानते हैं। इसके बाद से बीच में उथल पुथल का समय रहा, कम ज़्यादा कम ज़्यादा बढ़ता रहा और 1599 में हम आते हैं, 1599 में हम आते हैं। ऐसा इसलिए आते हैं कि इस समय East India Company takes total administrative control by gaining right of the taxation in Bengal after battle of Plassey. लगभग 1600 ईस्वी से लेकर के और 1765 के बीच में, 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पर बिजनेस करने के लिए आती है, व्यापार करने के लिए आती है और व्यापार करने वाली कंपनी धीरे-धीरे इंडिया पर पूरा एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल कर लेती है। और अठारह सौ सत्तावन में प्लासी के बैटल के बाद से तो बिहार और बंगाल में और भारत के अधिकतर हिस्से में टैक्स लेन कलेक्ट करने का उनके पास पावर मिल जाता है। कहने का मतलब कि ईस्ट इंडिया कंपनी का राज्य स्थापित हो जाता है। 1765 से 1865 तक ईस्ट इंडिया कंपनी का अपना राज होता है और ईस्ट इंडिया कंपनी अपनी सुविधा के अनुसार रूल रेगुलेशन बनाती है। किस लिए बनाती है? So that the East India Company can govern the India. अठारह में विद्रोह होता है। अठारह में विद्रोह होने के बाद से जो इंडिया का जो पावर है वो ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ से क्राउन के पास चला जाता है, ब्रिटिश राज में कन्वर्ट हो जाता है। अभी तक एक कंपनी थी जो ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से जानी जाती है, वो कंपनी इंडिया पर रूल करती थी। बाद में ऐसा ब्रिटिश को लगा कि इस कंपनी से अब अपने सारे पावर ले लिया जाए। कंपनी को इंडिया में बिजनेस करने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट ने लाइसेंस दिया था। उसके बाद से अब अठारह में ब्रिटिश गवर्नमेंट इंडियन डोमिनेंस को ईस्ट इंडिया कंपनी से अपने पास ले लेती है और अठारह से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस तक का जो पीरियड है वो ब्रिटिश राज का पीरियड है। इसमें विद्रोह भी होते हैं और इसी पीरियड में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का शेपिंग भी होता है। और फाइनली 1950 में 26 जनवरी 1950 को भारत का जो जो संविधान है उसको लागू कर दिया जाता है। तो ये नटशेल में रहा, इसको विस्तार से हमें पढ़ने की ज़रूरत है। जब विस्तार से हम पढ़ेंगे तो इसका जो डेवलपमेंट है उसको दो हिस्से में बांट करके पढ़ेंगे। कंपनी रूल जो 73 से लेकर के 57 तक था और क्राउन रूल जो 58 से लेकर के 1947 तक था। तो जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वे चैनल सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें। दूसरा चैनल है जिस पर आरटीआई एक्ट है, वो है S G K G two point two two.
तो आप यहाँ से ये समझ लीजिए कि British came to India in the seventeenth century initially for trading only. व्यापार के लिए अंग्रेज यहाँ पर आए थे। Eventually after slowing slowly gaining more power they attained the rights to collect revenue and govern themselves. तो जब वो व्यापार करने के लिए आए थे तो व्यापार के लिए उनको परमिशन लेना पड़ता था यहाँ के राजाओं से। धीरे धीरे व्यापार करते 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 परमिशन लेने वाला एक दिन परमिशन देने वाला बन जाता है और इंडिया में रेवेन्यू कलेक्शन उनके हाथ में आ जाता है और वो इंडिया को गवर्न करने लग जाते हैं। In order to do this they enacted various laws, rules and regulations. देश में टैक्स कलेक्शन के लिए, अपना बिजनेस चलाने के लिए, और बिजनेस और टैक्स कलेक्शन कलेक्शन ठीक से चलता रहे, लंबे समय तक चलता रहे, इसके लिए ईस्ट इंडिया कंपनी ने कई प्रकार के रूल, रेगुलेशन, लॉज को फ्रेम किए, अपनी सुविधा के लिए फ्रेम किए। In 1958 after the revolt of nine eight, sorry, in 1858 after the revolt of 1857 the rule of the East India Company was brought into an end. The British Crown surpassed direct control of India after the dissolution of the East India Company and begins the British Raj. अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद, जिसको कुचल दिया गया, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी को ख़त्म कर दिया ब्रिटिश गवर्नमेंट ने और ब्रिटिश क्राउन ने इंडिया का जो है एडमिनिस्ट्रेशन अपने हाथ में ले लिया और अठारह सौ अंठावन से इंडिया डायरेक्ट ब्रिटिश राज में आ गया। The British crown had always assumed the sovereignty over the India. तो जितने समय तक अंग्रेजों का राज था उस समय तक इंडिया की जो सॉवरेनिटी थी वो क्राउन के पास थी, ब्रिटिश क्राउन के पास। सॉवरेनिटी मीन्स संप्रभुता, मतलब गुलामी थी। Government of India Act 1858 was the first statute passed by the parliament which is marked as the beginning of the evolution of the Indian Constitution. India के बारे में ब्रिटिश पार्लियामेंट में पहला एक्ट जो बना था वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1950, 1858 बना था। 1858 इंडिया को गवर्न करने के लिए ब्रिटिश पार्लियामेंट में बना था और कहा जाता है कि ये पहला अपने आप में कोडिफाइड एक ऐसा रूल था जो पूरे इंडिया को गवर्न करने के लिए बनाया गया था, and that is why it is known as the beginning of the evolution of the Indian constitution.
सो, जब इसके बैकग्राउंड की बात हम करते हैं तो इसमें रेगुलेटिंग एक्ट 1973 भी आएगा, पिट्स इंडिया एक्ट 1784 को भी पढ़ेंगे, चार्टर एक्ट 1833, उसके बाद से ट्वेल्व ट्वेंटी ईयर्स के बाद से 1833, उसके 20 ईयर्स के बाद से 1853, 57 में रिवॉल्ट हो गया। रिवॉल्ट होने के चलते 58 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया। उसके बाद से Indian council act 1861, Indian council act 1909, government of India act 1919, government of India act 1935 and finally the Indian independence act 1947। सबकी हम एक एक करके थोड़ी थोड़ी चर्चा करेंगे। सो रेगुलेटिंग एक्ट 1773, रेगुलेट, रेगुलेटिंग मतलब रेगुलेट करना, जो कुछ भी पहले से चल रहा है उसको, उसको, अ, रूल के अनुसार बना देना। The first step was taken by the British Parliament to control and regulate the affairs of the East India Company in India. जब ईस्ट इंडिया कंपनी का इंडिया पर कब्जा हो गया तो ब्रिटिश पार्लियामेंट ने पहला जो एक्ट बनाया वो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 बनाया, जिससे ईस्ट इंडिया कंपनी इंडिया को रूल कर सके। With this, the presidency of Bengal was superior to those of Bengal, Bombay and Madras. कहने का मतलब कि उस समय तीन प्रेसिडेंसी बनाई गई थी, बंग-, बंगाल की प्रेसिडेंसी, बॉम्बे की प्रेसिडेंसी, मद्रास की प्रेसिडेंसी। बंगाल की जो प्रेसिडेंसी थी it was kept superior, central उसको बनाया गया। And also its governor was the designated as the governor general of all the three provinces. वैसे तो तीन अलग-अलग प्रोविंस थे, लेकिन बंगाल का जो गवर्नर था उसको गवर्नर जनरल कहा जाता था, और उस गवर्नर जनरल की बातें बॉम्बे के गवर्नर और मद्रास के गवर्नर फॉलो करते थे। Warren Hastings was the authorised as the governor general through the act. So 1773 के द्वारा वारेन हेस्टिंग्स को पहला गवर्नर जनरल बनाया गया। An executive council of governor general was created with 4 members. The Supreme Court was established at Calcutta as the apex court in 1774, comprising the Chief Justice and 3 other judges. So चूंकि गवर्नर जनरल कलकत्ता में बैठते थे, जो बंगाल की प्रेसिडेंसी थी वो सुपीरियर प्रेसिडेंसी थी, गवर्नर जनरल, अ, की ऑफिस कलकत्ता में था, कलकत्ता में था, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया जो है, जो इनके गवर्न के लिए करना था, वो सुप्रीम कोर्ट को भी कलकत्ता में ही एज ए अपेक्स कोर्ट 1774 में, सुप्रीम कोर्ट है ये, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया नहीं है। सो सुप्रीम कोर्ट जो है 1774 में कलकत्ता में इस्टाब्लिश किया गया, जिसमें एक चीफ जस्टिस और तीन अदर जस्टिस थे। It prohibited servants of the company from engaging in any private trade or accepting bribes from the natives. So कहने का मतलब ये है कि जो भी कंपनी के जो सर्वेंट्स थे, जो कंपनी के में जॉब करने वाले थे, उनको आ, किसी भी प्रकार का प्राइवेट ट्रेड और ब्राइब लेने से मना करता था। ये रेगुलेटिंग एक्ट 1773 की विशेषताएँ हैं। इसके बाद से पिट्स इंडिया एक्ट 1784 आया। The company territories India were called British possession in India, नाम चेंज हो गया। Commercial and political functions of the company separated. कहने का मतलब यह है कि अभी तक कंपनी का पॉलिटिकल पावर और कमर्शियल पावर दोनों साथ साथ चलता था। अब यहाँ से कंपनी बिजनेस को अलग कर रही है, पॉलिटिक्स को अलग कर रही है। पॉलिटिकल पावर किसी और के हाथ में दे रही है और बिजनेस किसी और के हाथ में, बंटवारा हो रहा है। सो पिट्स इन इंडिया एक्ट 1784 के द्वारा जो गवर्नमेंट, जो कम, जो ईस्ट इंडिया कंपनी के जो फंक्शन थे उसको बंटवारा हो रहा है। एक पॉलिटिकल फंक्शन अलग हो रहा है और कमर्शियल फंक्शन अलग हो रहा है। The court of directors manage the commercial activities. Court of directors बनाए गए और वो डायरेक्टर्स का काम हो गया कमर्शियल एक्टिविटीज़ को देखना। While the board of control, court of directors company के लिए और board of control political affairs के लिए। Reduce the strength of the governor general's council to three members. So पहले जो गवर्नर जनरल का जो काउंसिल था उसमें ज़्यादा मेंबर होते थे, अभी थ्री मेंबर्स कर दिया। Governors council were established in Madras and Bombay. So governor का जो प्रेसिडेंसी जो सिटी थे उस वहाँ पर गवर्नर्स काउंसिल इस्टाब्लिश किया गया। पहले काउंसिल एक ही था, अभी काउंसिल इस्टाब्लिश किया गया जो मद्रास और बॉम्बे में हुआ। ये है पिट्स इंडिया एक्ट 1784। इसके बाद चार्टर एक्ट ऑफ 1813 आता है। The company rule was extended to another 20 years. कहने का मतलब हुआ कि जो ब्रिटिश पार्लियामेंट थी वो हर 20-20 साल के लिए कंपनी के जो कंपनी का जो रूल था उसको वो रिन्यू कर रही थी। 73 के बाद से वो 93 में होना था, लेकिन 83, 84 में पिट्स इंडिया एक्ट आ गया, तो उसके 20, 20 ईयर बाद से सॉरी 73 में रेगुलेटिंग एक्ट आया, 73 के बाद से 1993 में भी एक रेगुलेटिंग एक्ट आया, उसके बाद से चार्टर एक्ट आ रहा है 1813 में। The company's monopoly over Indian trade terminated, trade with India open to all British subjects. कहने का मतलब ये हुआ कि चार्टर जो चार्टर एक्ट 1813 में ब्रिटिश क्राउन ने जो ईस्ट इंडिया कंपनी को मोनोपोली दे रखी थी कि सिर्फ और सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी ही इंडिया में ट्रेड कर सकती है, उस मोनोपोली को उन्होंने समाप्त कर दिया। And now India became the market for all Britishers. So British, British का कोई भी आदमी आकर के यहाँ पर ट्रेड करने के लिए खुली छूट हो गई, लेकिन कंपनी के लिए कुछ सब्जेक्ट रिजर्व रखे गए, जैसे टी, ओपियम एंड चाइना के साथ कंपनी की ही चलती रही। This act grant permission to the missionaries to come to India. So conversion का जो खेल है वो 1813 के चार्टर से शुरू हुआ। इंडिया में इससे पहले कन्वर्शन नहीं था, इससे पहले अंग्रेज आए थे राज करने के लिए, रूल करने के लिए, अम, अ, ट्रेड करने के लिए, बिजनेस करने के लिए आए। अंग्रेज आए यहाँ पर बिजनेस करने के लिए, उसके बाद से रूल करने लगे, और जब रूल करने लगे तो उनको लगा कि अब कन्वर्शन की ज़रूरत है। तो जो यहाँ पर मेजोरिटी ऑफ जो सिटीजन थे उनको उन्होंने क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करने के लिए वो प्रारंभ कर दिए, मिशनरी आने लगी और कन्वर्शन शुरू होता है 1833, 1813 onwards. The act provided for a financial grant towards the revival of the Indian literature and the promotion of science. So इसके द्वारा कुछ इन्होंने जो इंडिया से पैसे लूटते थे उसमें से कुछ इन्होंने ग्रांट के रूप में देना शुरू कर दिया। उसके बाद से 20 इयर्स के बाद से चार्टर एक्ट 1833 आया। अब governor general of Bengal became the governor general of India. अभी तक 1833 तक गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का पोस्ट था। अब गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का जो पोस्ट था उसको ख़त्म करके, ख़त्म क्या करके उसको एक्सटेंड करके गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कर दिए। First governor general of India was Lord William Bentinck. This was the final step towards centralisation in British India. So यहाँ आकर के 1833 में पूरे इंडिया का पावर जो है लॉर्ड विलियम बेंटिंक को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के रूप में सौंप दिया गया। So this is the whole centralisation of Indian administration. Beginning of a central legislature for India, as the act also took away legislative powers of Bombay and Madras provinces. So 1833 का जो चार्टर एक्ट आया वो जो लेजिस्लेटिव पावर बम्बे और मद्रास प्रोविंसेस का था उसको इन्होंने हटा दिया, अबोलिश कर दिया और सारा पावर जो है, लेजिस्लेटिव पावर जो है, सेंट्रल लेजिस्लेटिव पावर के रूप में कलकत्ता के पास चला गया, जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के पास चला गया। As per the act, an Indian Law Commission was established. This act ended the commercial activities of the company and it was transformed into an administrative body. 1833 के चार्टर के अनुसार ईस्ट इंडिया कंपनी का पूर्णतः जो बिजनेस वाला काम था वो ख़त्म कर दिया गया और उनको एक्सक्लूसिव एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी के रूप में एक्सेप्ट किया गया। ट्वेंटी ईयर, ट्वेंटी ईयर्स के बाद से 1853 आता है। 1853 में central legislative council was created of 6 members, out of which 4 were appointed by the provisional governance of Madras, Bombay, Agra and Bengal. The legislative and executive powers of Governor General's Council were separated. यहाँ से सेपरेशन हो रहा है लेजिस्लेटिव का, एग्जीक्यूटिव का। कहाँ से? 1853 से। 1853 से गवर्नर जनरल के पास तो पूरे पावर है, गवर्नर जनरल अपने पास जो काउंसिल रखी है उसमें से उन्होंने कुछ लेजिस्लेटिव पावर कुछ अलग लोगों को सेपरेट कर दिया, एग्जीक्यूटिव पावर सेपरेट कर रहा है। It introduces a system of open competition as the basis of the recruitment. यहाँ से मेरिट बेसिस पे competition शुरू होता है for civil servants of the company. Company में सिविल सर्वेंट्स के लिए नौकरी के लिए ओपन competition की शुरुआत होती है 1853 से। बट इसी बीच में अठारह सौ सत्तावन का संग्राम छिड़ जाता है और ये 1853 वाला जो <clears throat> 1853 का जो चार्टर एक्ट है वो बहुत लंबे समय तक चल नहीं पाता है। नहीं चलने के बाद से क्या होता है, 1857 में, अ, विद्रोह होता है, भारत का प्रथम, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम होता है, उसको, उस विरोध को दबा दिया जाता है और दबाने के बाद से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 पास किया जाता है। With this act the rule of company was replaced by the rule of the crown in India. तो इसके साथ ही कंपनी का जो रूल था वो खत्म हो गया। इससे पहले कंपनी का जो रूल था उस पर इन, इनडायरेक्टली क्राउन का अधिकार था, डायरेक्टली कंपनी रूल करती थी। 1858 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के बाद से कंपनी के रूल को ख़त्म कर दिया गया और क्राउन का डायरेक्ट रूल इंडिया पर हो गया। The powers of the British Crown were to be exercised by the Secretary of State for India.
जो ब्रिटिश क्राउन थे उन्होंने secretary of state for India नाम का एक पोस्ट बनाया और वो जो secretary of state for India थे उन्हीं के हाथों में भारत की सत्ता सौंप दी। He was assisted by 15 member council of India. उनकी सहायता के लिए 15 मेंबर की काउंसिल बनी थी। Governor General was designated the viceroy as well. Lord Canning was the first viceroy of India. So अभी तक जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कहलाते थे वो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का नाम चेंज होकर के वायसराय कर दिया गया और लॉर्ड कैनिंग जो थे he was the first viceroy of India. The court of directors and the board of control were abolished. So court of directors और board of control, court of directors थे और बोर्ड ऑफ कंट्रोल थे, ये जो दो, दो अलग-अलग एंटिटी बनाई गई थी, एक बिजनेस करने के लिए और एक एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, इन दोनों को एबोलिश कर दिया गया। दिस एक्ट इंट्रोड्यूस, उसके बाद से 1861 का एक्ट आता है। This act introduced popular element of involving Indians for a very first time to represent in a legislative council and executive council as the non-official member. 3 Indian entered the legislative council. Legislative council जो बनी उसमें 3 इंडियन पहुँचे। Legislative council were established in center and provinces. In accordance, in accordance, it accorded statutory recognition to the portfolio system. Decentralization initiated with the presidencies of Madras and Bombay being restored their legislative powers. कहने का मतलब कि जो लेजिस्लेटिव पावर उनका हटा दिया गया था वो फिर से रिस्टोर कर दिया गया 1861 के इंडियन काउंसिल एक्ट के द्वारा। उसके बाद से इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 आता है। This act increased the number of addition, additional और non-official members in the legislative council. Legislative council में संख्या बढ़ रही है। Give more functions to the legislative council such as the discussion of budget and questioning the executives. So यहाँ पर लेजिस्लेटिव काउंसिल के का पावर भी बढ़ रहा है, लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर भी बढ़ाए गए, लेजिस्लेटिव काउंसिल के पावर भी बढ़ाए गए। Legislative councils were empowered to make new rules and appeal, repeal old laws with the permission of the Governor General. Government, Governor General की परमिशन से लेजिस्लेटिव काउंसिल को ये पावर दिया गया कि नया रूल फ्रेम करें और पहले के जो रूल है वो रिपील करें। Introduced indirect elections nomination. So यहाँ से इलेक्शन टर्मिनोलॉजी यूज हो रहा है, यहाँ से इलेक्शन हो रहा है, बट इलेक्शन जो है not by voting, by nominating.
सो जिसको गवर्नर जनरल चाहे, जिसको काउंसिल चाहे, जिसको लेजिस्लेटिव काउंसिल चाहे, जिसको एग्जीक्यूटिव काउंसिल चाहे, उसको नॉमिनेट कर दे। सो ये नॉमिनेशन था, ये election नहीं था। इसके बाद से इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 आता है। This act is also known as Morley Minto reforms. जब ये दो दो नाम एक साथ आते हैं तो दो नाम तब आते हैं, एक नाम होता है जो सेक्रेटरी ऑफ इंडिया बना, बनाए गए थे, अपॉइंट किए गए थे, और दूसरे viceroy of India. Secretary of India जो क्राउन ने अपॉइंट किया था और वायसराय ऑफ इंडिया जो इंडिया पर रूल करते थे, इन दोनों के नाम जोड़ करके मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स कहा जाता है। Direct elections to the legislative councils were introduced for the first time. So आप देखेंगे कि यहाँ पर नॉमिनेशन हो रहा था, 1892 में नॉमिनेशन शुरू हुआ और उसके 20 साल बाद 1909 में डायरेक्ट election शुरू हो गए। लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए डायरेक्ट election शुरू हुए। एडल्ट फ्रेंचाइजी नहीं था, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी नहीं था। ये डायरेक्ट election ज़रूर थे, लेकिन इसमें कुछ ही लोगों को पावर थे वोटिंग के लिए, सारे लोग इसमें वोट नहीं कर सकते थे, इसलिए ये यूनिवर्सल नहीं था। Change the name of the Central Legislative Council to the Imperial Legislative Council. Central Legislative Council का नाम बदल करके इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल किया गया। It introduced concept of separate electorate. Lord Minto appointed Satyendra P. Sinha as the first Indian member of the Viceroy's Executive Council. Viceroy का जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल था उसमें फर्स्ट इंडियन जो अपॉइंट किए गए थे वो सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा जी थे, जिनको लॉर्ड मिंटो ने किया था। इसके बाद से आ जाते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, 10 साल के बाद हो रहा है ये। This act is also known as Montagu Chelmsford reforms. Again इसमें से एक वायसराय का नाम है और एक सेक्रेटरी ऑफ इंडिया का नाम है। Diarchy was introduced in the provincial governance and executive council, council, uh, councillors being in charge of the reserved list and the ministers in charge of the transferred list of the subject. So यहाँ से द्वैध शासन शुरू होता है। A bicameral legislation was introduced for the first time at the center, Legislative Assembly with 140 members and Legislative Council with 60 members. So यहाँ से बाईकैमरल बन, बन रहा है। अभी, अभी, अभी हमारे पास क्या है? बाईकैमरल है, एक LOK SABHA है, एक rajyasabha है।
यहाँ भी बाई कैमरल हो रहा है, एक, एक लेजिस्लेटिव असेंबली बन रही है और एक लेजिस्लेटिव काउंसिलिंग, काउंसिल बन रही है। लेजिस्लेटिव असेंबली में 140 मेंबर्स और लेजिस्लेटिव काउंसिल में 60 members. It mandated 3 members of the Viceroy's Executive Council to be Indian. The Act provided for the establishment of the Public Service Commission. Public Service Commission शुरू होता है 1919 से। This act extended the right to vote about 10% of population acquired voting rights. So इसके बाद से 1919 के बाद से 10% जो इंडियन सिटीजन थे, 10% सिटीजन्स को ऑफ पॉपुलेशन को 10% ऑफ पॉपुलेशन को वोटिंग राइट दिया गया। तो इस तरीके से उस समय अगर 50 लाख लोग थे तो उनमें से 5 लाख लोगों को वोटिंग का पावर दिया गया, सारे लोग वोटिंग नहीं कर सकते थे। उसके बाद 1935 का एक्ट आता है, government of India act 1935। This act provided for the establishment of an all India federation consisting of the provinces and princely states as units, though the, the envisaged federal never came into being. कहने का मतलब कि इंडिया जो है आज जो फेडरल कंट्री, फेडरल सिस्टम में जो है, क्वाजी फेडरल में है, यूनिटरी कम फेडरल है, ये जो है फ्रेमवर्क जो है 1935 के एक्ट से ही लिया गया है। Subjects were divided between the center and the provinces. Center was in the charge of the federalist, provinces in charge of the provincialist. So यहाँ पर सेपरेशन ऑफ पावर भी हो रहा है, पावर का डिवीजन भी हो रहा है। एक, एक, अ, प्रोविंशियल लिस्ट बना, एक फेडरल लिस्ट बना। फेडरल लिस्ट के लिए जो पावर दिया गया वो सेंटर को दिया गया, प्रोविंशियल लिस्ट का जो पावर दिया गया वो स्टेट को दिया गया। And there was a concurrent list which both catered, catered to. आज भी हमारे पास तीन लिस्ट है, union list, state list and concurrent list. इसी तरीके से यहाँ पे पहले central list, provincial list and concurrent list. इसका मतलब कि 1935 एक्ट से हमने इसको कॉपी पेस्ट किया। Dyarchy was abolished at the provincial level and introduced at the centre. So dyarchy जो प्रोविंशियल लेवल पे थी उसको एबोलिश करके सेंट्रल लेवल पे लाया गया। A federal government court was established and the Indian Council abolished. Indian Council को एबोलिश करके फेडरल कोर्ट को एस्टाब्लिश किया गया 1935 में। This act introduced direct election in India for the first time. यहाँ से डायरेक्ट इलेक्शन होता है। 1935 एक्ट जो है डायरेक्ट इलेक्शन लेकर के आया था। ये एक्ट कितना कब सफल हो पाया ये समय ही बता पाया, क्योंकि इसके बाद से Indian freedom fighter freedom struggle जो है और भी, अ, इंटेंसिफाई हो गया और उसी बीच में 1947 में जो देश है वो स्वतंत्र हो गया। सो 1947 एक्ट में क्या है? The act provided for the partition of India and Pakistan and all the laws which were in enforced in British India would be applicable to both domination dominions until amended by their respective legislature. So 1947 act के द्वारा, इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 के द्वारा इंडिया और पाकिस्तान का पार्टीशन किया गया और ये उसमें प्रोविज़न किया गया कि ये जो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 तब तक इंडिया पाकिस्तान में चलता रहेगा जब तक कि वहाँ के लेजिस्लेचर अपना रूल बना नहीं लेते, खुद बदल नहीं लेते। India was declared independent and sovereign. India को यहाँ से आज़ाद बना कर दिया, स्वतंत्र कर दिया गया और संप्रभुता इनको दे गई, दी गई। Established responsible government at both the centre and the provinces. 1947 में सेंटर और प्रोविंस दोनों में, स्टेट्स में और सेंटर में दोनों में रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट को एस्टैब्लिश किया गया। Designated the viceroy India and the provincial governor as the constitutional head. तो जो वायसराय ऑफ इंडिया थे उनको कॉन्स्टिट्यूशनल हेड बना दिया गया और उसी कॉन्स्टिट्यूशनल वायसराय ऑफ इंडिया को कॉन्स्टिट्यूशनल हेड को बाद में वायसराय हाउस जो प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट हाउस है उस प्रेसिडेंट राष्ट्रपति भवन को ये वायसराय भवन हुआ करता था और उसी वायसराय को रिप्लेस करके प्रेसिडेंट का पोस्ट बनाया गया। The government of India act 1935 was replaced by the constitution of India after independence. So इसके बाद से भारत का संविधान बनता है। भारत का संविधान कैसे बनता है, कंस्टिट्यूएंट असेंबली कैसे फॉर्म हुई थी, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए आप इतना ही जान लीजिए कि it took precisely 2 years 11 month 17 days to create the constitution of India. Bharat का संविधान लिखने में 2 साल 11 महीने 17 दिन लगे थे। लगभग इतना ही समय, लगभग इतना ही समय तुलसीदास जी द्वारा रामचरितमानस के लिखने में भी लगा था। 2 साल 7 महीने 26 दिन लगा। ये जो 4 महीने एक्स्ट्रा दिन लगे हैं ये उस पे डिबेट में लगा। इसमें दो, दो साल 11 महीने लगे हैं, इसमें 2 साल 7 महीने लगे हैं। इसको भी लिखने में 2 साल 7 महीने ही लगे थे, लेकिन इसमें डिबेट होते थे, डिस्कशन होते थे और उसके अनुसार इसमें 4 महीने एक्स्ट्रा टाइम लग गया, नहीं तो दोनों का टाइमिंग लगभग सेम ही था। तो इस तरीके से ये दूसरा सेशन रहा। जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है वो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और हाँ, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करना न भूलें। Please do subscribe and share to your friends. We'll meet in the next class. Till.